दोस्तों, आजकल दो तरह के आपको लोग मिल जाएंगे। एक वो जो कि हर रोज़ नए नए फ़ोन ख़रीदते रहते हैं। हर रोज़ से मेरा मतलब है हर महीने, दो महीने, छः महीने में नए नए फ़ोन ख़रीदते रहते हैं। और वहीं कुछ ऐसे लोग हैं जो कि फ़ोन ख़रीदना चाहते हैं लेकिन कम प्राइसेस में। तो यहाँ पर जो है कई लोग Second Hand Phone ख़रीदना चाहते हैं, वहाँ पे आपको क्या-क्या ध्यान रखना है Second Hand Phone ख़रीदने से पहले, ये बातें बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो के अंदर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा उन लोगों के लिए जो कि Second Hand Phone ख़रीदना चाहते हैं। तो Second Hand Phone ख़रीदने से पहले सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ऑनलाइन अगर आप फ़ोन ख़रीद रहे हैं, फेसबुक वगैरह मतलब किसी सोशल वेबसाइट से ख़रीद रहे हैं आप फ़ोन, तो आपको ध्यान रखना है कि आप अगर Second Hand Phone ख़रीद रहे हैं तो उस बंदे से मिलिए और उससे मिलकर, उस पर्सन से मिलकर आप फ़ोन ख़रीदिए, जिससे कि फ्रॉड के चांसेस है वो कम हो सकें। तो अगर अगर आप उस इंसान से मिलकर फ़ोन ख़रीदते हैं जो आपको फ़ोन बेचना चाहते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जिससे कि फ्रॉड के चांसेस कम हो जाएं। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है, फ़ोन ख़रीदते टाइम आपको फ़ोन का जो I M I number है और जो बिल में I M I number है उसको आपको चेक करना है कि I M I number जो है वो दोनों के मैच है कि नहीं, फ़ोन और जो बिल में मेंशन है I M I number वो मैच है कि नहीं। इसके अलावा आप I M I number वगैरह को चेक करने के लिए आप ऑनलाइन वेबसाइट्स वगैरह का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपको ये पता चलेगा कि फ़ोन जो है वो वारंटी में है या नहीं। और इसके अलावा आपको बेसिक चीज़ें पता लग जाएगी ऑनलाइन वेबसाइट्स वगैरह के थ्रू। इसके अलावा आपको फ़ोन को 15 से 20 मिनट तक यूज़ करना है, मतलब कम से कम 15-20 मिनट यूज़ करते टाइम आपको ये चेक करना है कि फ़ोन ज़्यादा हॉट तो नहीं हो रहा, कहीं इस पर इंटरनल प्रॉब्लम तो नहीं है, कहीं इसके इस फ़ोन के अंदर जो है जो गैप बिटवीन द स्क्रीन जो है और जो बॉडी है उसके बीच में गैप तो नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि स्क्रीन जो है वो चेंज हो चुका है फ़ोन का और जो है तब जाके आपको ये फ़ोन बेचा जा रहा है। और अगर आप देखेंगे कि फ़ोन में जो है गैप है between the screen and the body of the phone, तो आप समझ सकते हैं कि शायद स्क्रीन जो है वो चेंज हो चुका हो फ़ोन का। इसके अलावा आपको ये चेक करना है कि फ़ोन का कैमरा प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं। फ़ोटो क्लिक करके देखिए, उससे वीडियो बना के देखिए, आप देखिए कि फ़ोन का जो है कैमरा प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं। इसके अलावा आप चेक करिए कि फ़ोन जो है प्रॉपर चार्ज हो रहा है या नहीं, और चार्ज होते टाइम गर्म तो नहीं हो रहा ज़्यादा। ये सब बेसिक चीज़ें आपको चेक करनी है और कम से कम 15 से 20 मिनट तक आपको फ़ोन को जो है यूज़ करके देखना है। और इसके अलावा दोस्तों ये भी चेक कर लीजिएगा कि फ़ोन का नेटवर्क प्रॉपर आ रहा है कि नहीं, कॉलिंग करने के बाद नेटवर्क मिल रहे हैं या नहीं, आवाज़ क्लियर आ रही है कि नहीं, आप जिससे बात कर रहे हैं वो आपकी आवाज़ क्लियर सुन पा रहे हैं या नहीं, और आप जो है आपको क्लियर आवाज़ सुनाई दे रही है या नहीं। तो ये सब बेसिक चीज़ें आपको चेक करनी है। पहले तो पेमेंट मत करिएगा, आप पहले मिलकर पेमेंट करिएगा जिससे आप फ़ोन खरीदना चाहते हैं। दूसरा, आप I M I number को चेक करिए through the bill and the phone and through the online websites and all. इसके अलावा आप चेक करिए कि फ़ोन प्रॉपर चार्ज हो रहा है नहीं, स्क्रीन जो है सब वो सेकंड हैंड तो नहीं डला हुआ। इसके अलावा आप चेक करिए फ़ोन ज़्यादा गर्म तो नहीं हो रहा, कहीं इंटरनल मदरबोर्ड वगैरह की इशू तो नहीं है।
आप पूरी बॉडी को चेक करिए फ़ोन के कि कहीं जो है ज़्यादा हॉट तो नहीं हो रहा फ़ोन। तो ये सब चीज़ें आपको चेक करनी है और उसके बाद ही आपको डिसीजन लेना है फ़ोन जो है उसको ख़रीदना है या नहीं। हाँ, फ़ोन अनलॉक वगैरह करवा लीजिएगा, फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह चेंज करवा लीजिएगा फ़ोन लेने से पहले। तो दोस्तों ये सब बेसिक चीज़ें आपको चेक करनी है फ़ोन लेने से पहले। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।